कोरोना वायरस महामारी जब से शुरू हुआ कोविड नाइन्टीन, तब से अलग अलग नए नए शब्द हम लोग को समझ में आते हैं। क्वारंटीन, क्वारंटीन के साथ में लॉकडाउन और अनेकों अनेक के बात ऐसी जो हमने पहले नहीं सुनी हुई थी। गाइडलाइंस इशू हुई, कानून बने, नियम बने और इन्हीं कानूनों का उल्लंघन करने पर कई बार हो जाता है फ़ाइन, पनिशमेंट, सज़ा। कौन से हैं कानून, क्या है सज़ा का प्रावधान, ज़रा बात करते हैं। सबसे पहले क्वारंटाइन के नियम हम समझेंगे। गाइडलाइन जो दी है Home Quarantine से संबंधित, वो किसने दी है? Government of India, Ministry of Health and Family Welfare. ये एक डिपार्टमेंट होता है सेंट्रल गवर्नमेंट का जिसने गाइडलाइंस दी। अब जो Home Quarantine है उसका मतलब ज़रा समझ लें। मतलब घर में आपको अलग रहना है, अकेले रहना है, ऐसी जगह पर रहना है जहाँ पर कोई और आपके द्वारा इन्फेक्टेड ना हो जाए। आपको अगर कोरोना वायरस से संबंधित अगर ऐसा लग रहा है कि भाई सस्पिशन है, आपको ऐसा लग रहा है कि आपको सिम्टम्स हैं, तो आप अलग रहें, क्वारंटाइन रहें, Home Quarantine रहें, घर में बंद रहें, तो इसे हम समझ सकते हैं Home Quarantine. अब इससे संबंधित कुछ नियम कायदे कानून हैं। अब जो होम डिपार्टमेंट है हमारा, गृह मंत्रालय, और जो मैंने आपको बताया Ministry of Health and Family Welfare जो डिपार्टमेंट है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का, उसने एक गाइडलाइन जारी की। गाइडलाइन में क्या था कि अगर आपको ऐसा लगता है कि आप सस्पेक्टेड हैं या कि आपको कोविड नाइन्टीन ने आपको शिकार बनाया हुआ है, तो आपको क्या करना है। ट्रैवल रिलेटेड केसेस हैं, मतलब एक जगह से आप दूसरी जगह, एक राज्य से दूसरे राज्य या देश के एक कोने से दूसरे कोने, कहीं पर भी यदि आप घूमते हैं, किन बातों को आपको रखना है ध्यान, और अगर आप नहीं रखेंगे तो क्या है पनिशमेंट। दूसरी बात, कोई जब आप इन्फेक्टेड हैं और आपके घर में कोई आता है या आप किसी के घर जाते हैं, उससे संबंधित क्या गाइडलाइंस हैं। ट्रांसमिशन, जब उसका एक से दूसरे को ट्रांसमिशन ट्रांसमिटेड स्टेट में आ जाए, या कम्युनिटी ट्रांसमिशन जहां पर बहुत आसानी से हवा के माध्यम से फैल सकता है, आपके सांस के द्वारा जो आपने सांस लिया फिर सांस निकाला, आपके संपर्क में आने वाला व्यक्ति यदि एक मीटर से कम है तो ऐसा समझा जाता है कि हवा के द्वारा भी वो एक से दूसरे में कोविड नाइन्टीन के जो वायरसेस हैं वो चले जाते हैं और आपकी वजह से दूसरा व्यक्ति भी इन्फेक्टेड हो सकता है। तो इसको लेकर के क्या नियम कायदे कानून हैं। और तीसरी बात बहुत महत्वपूर्ण है, अगर आप किसी सोशल कॉन्टेक्टेड व्यक्ति से आए, ऐसा व्यक्ति जो आपके घर पे पड़ोस में रहता है, जिससे ऑलरेडी इन्फेक्शन है, वो आसपास में घूम रहा है और घूमने की वजह से उसने कहीं पे टच किया, मान लीजिए आपकी जो रेलिंग है सीढ़ियों की उसे टच कर दिया, या आपके घर के गेट को छू रहा है और वो इन्फेक्टेड पर्सन उसने हाथ लगाया था अपने मुंह में, एज ऑब्वियस वो तो लग ही जाता है, तो उसकी वजह से कहीं आप इन्फेक्टेड ना हो जाएँ। तो इन्हीं सब चीज़ों को लेकर के Home Quarantine के नियम जो Ministry of Health and Family Welfare जो डिपार्टमेंट है कोविड नाइन्टीन के समय उन्होंने बनाए।
सबसे ज़रूरी बात होती है कॉन्टैक्ट की। कॉन्टैक्ट मतलब संपर्क। क्या होगा संपर्क, इसका मतलब ज़रा आप समझें। संपर्क का मतलब ये नहीं है कि किसी को चिट्ठी के माध्यम से, किसी को टेलीफोन या मोबाइल फ़ोन या ईमेल या इंटरनेट या व्हाट्सएप के माध्यम से कनेक्ट करना। संपर्क का मतलब यहाँ पर कोविड नाइन्टीन के केस में ये है कि अगर कोई व्यक्ति सेम हाउस होल्ड में रह रहा है, मान लीजिए कि मैं अपने घर में इन्फेक्टेड पर्सन हूँ या मुझे सिम्टम्स हैं, किस बात के, कोविड नाइन्टीन के लक्षण हैं मुझ पे, तो जो मेरे घर पे रह रहे मेरे माता पिता या मेरे घर के और भी जो सदस्य हैं, अगर वो रह रहे हैं तो उसकी वजह से उन्हें भी इन्फेक्शन हो जाएगा। तो जो government of ministry health and family welfare department है वो ये कहता है कि अगर जो कॉन्टेक्टेड व्यक्ति है, पहली बात तो आप एक घर के अलग कमरे में अपने आप को बंद करके रखें, रिस्ट्रिक्ट करके रखें। और अगर जब आप इसका वायलेशन करते हैं, कॉन्टेक्टेड पर्सन जो कि इन्फेक्टेड है और आपने बिना पी पी ई किट पहने या कि breach of P P E kit किया, मतलब आपने पहना है लेकिन उसके बावजूद आपने कहीं खोल लिया और फिर नाक के पास में अपना हाथ लेकर के जा रहे हैं और बाकी सारी चीज़ें हैं, या कि कई बार ऐसा होता है फेस टू फेस कांटेक्ट जब जहाँ पर लोगों का होता है और वहाँ पर पास पास में लोग होने की वजह से एक दूसरे को इन्फेक्ट कर देते हैं। जैसे बीच में भी ट्रेन अपनी शुरू हो गई थी, लोग जब ट्रेन में जा रहे हैं तो एक दूसरे को इन्फेक्शन काफ़ी आसानी से वहाँ फैल सकता था, क्योंकि ट्रेन के जो बोगीज़ में कंपार्टमेंट्स होते हैं जहाँ पर लोग ट्रेवल करते हैं वो काफ़ी पास पास होता है और इतनी सावधानी उस समय पे बरती नहीं जाती क्योंकि कई घंटों का सफ़र होता है। तो एक मिनट में ही लोगों को आप संक्रमित कर सकते हैं। तो इस हिसाब से क्या इंस्ट्रक्शन है? सबसे पहला ये कि Home Quarantine से संबंधित जो कॉन्टैक्ट मैंने आपको बताया कि कोई भी ऐसा व्यक्ति जो कि कोविड नाइन्टीन के जैसे सिम्टम्स हैं या कि कोविड नाइन्टीन हो रखा है, उसकी रिपोर्ट पॉजिटिव आई है, आपको कम से कम एक मीटर का डिस्टेंस मेंटेन करके तो मिनिमम रखना है, ज़्यादा करके रखें ज़्यादा बेहतर है। तो जो इन्फेक्शन है वो काफ़ी तेज़ी से फैल रहा है, लगातार फैल रहा है, दूसरा साल है, और इस वजह से जब कभी भी आपको ऐसा लगे तो एक अलग आप कमरे में रहें, जो लेट बाथ है वो आपको अलग यूज़ करना है। इसके साथ ही साथ अगर आपके घर में बच्चे हैं या बूढ़े हैं तो उनके संपर्क में तो बिल्कुल भी आप ना आएँ, ऐसी आप कोशिश करें, और ये लगभग दो हफ्ते तक आपको करना है। यदि इन नियमों का उल्लंघन किया जाता है, जो भी मैंने आपको नियम बताए तो ये जनरल हैं, क्योंकि हम लोग एक साल नहीं दो साल से लगातार ये कोविड नाइन्टीन के बारे में सुन रहे हैं, समझ रहे हैं, टेलीविजन्स में, न्यूज़पेपर में, हर जगह हमें इसके बारे में जांच पड़ताल मिलते रहती है कि आखिर क्या अपडेटेड वायरस अपने आप को कैसे मॉडिफाई कर रहा है या कैसे लोगों को संक्रमित कर रहा है। तो इस हिसाब से इंस्ट्रक्शंस हमें मालूम है, लेकिन सज़ा नहीं पता है। सज़ा जो बताई गई है वो Epidemic disease एक्ट जो नाइनटीन एटीन नाइन्टी सेवन का कानून है उसमें बताई गई है, और सेक्शन एक सौ अठासी I P C की धारा के हिसाब से आपको हो सकता है पनिशमेंट अगर ये जो इंस्ट्रक्शंस हैं आप उसे फॉलो नहीं करेंगे। साथ ही साथ में एक डिजास्टर डिसोबीडियंस रेगुलेशन या कि ऑर्डर अगर आप करते हैं, जो कलेक्टर है, हर ज़िले के कलेक्टर को पावर दिया गया है कि आप इम्प्लीमेंट करें, एग्जीक्यूट करें, किसी भी तरीके की इनऑर्डिनेट सिचुएशन नहीं बननी चाहिए जहां पर लोगों को तकलीफ़ का सामना या खामियाजा भुगतना पड़े। तो इस हिसाब से जो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर है और जो एस डी एम है उनके पास सेक्शन एक सौ चौवालीस में पावर है और Epidemic disease act अठारह सौ सत्तानवे का जो कानून है उसी की धारा टू में और सेक्शन थ्री में ये भी बताया गया है कि किस तरीके से उसको रेगुलेट किया जाएगा। अगर कोई व्यक्ति नहीं मानता है तो कम से कम छः महीने की सज़ा या एक हज़ार रुपये का जुर्माना, जो कि दोबारा गलती करने पर दस हज़ार के जुर्माने पर भी बदल सकता है, आपको हो सकती है सज़ा। तो आप ध्यान रखें, जो भी गाइडलाइन है, चाहे वो सेंट्रल गवर्नमेंट की हो या स्टेट गवर्नमेंट की हो, उसका पालन करना है। इस वजह से पालन करना है क्योंकि हमारे आसपास में रहने वाले लोग इन्फेक्टेड ना हो जाएं और कोविड वायरस को और ज़्यादा फैलाने में हम कहीं अपना योगदान ना दे दें। इस वजह से बहुत महत्वपूर्ण है कि आप मास्क लगाएं, आप सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करें, आप लॉकडाउन के समय पे यहाँ वहाँ ना आएँ ना जाएँ, जिससे आप कहीं ना कहीं अपना सहयोग कर सकें, क्योंकि जो डेथ रेट्स हैं वो पहले से भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई हैं। इसके अलावा काफ़ी सारे प्रोविजंस हैं, सी आर पी सी में भी है जो सेक्शन एक सौ चौवालीस मैंने बताया, I P C में है two sixty nine, section two seventy, section two seventy one, the epidemic disease act section two, section three, section two A में बताया गया है। इसके बाद में एक डिज़ास्टर मैनेजमेंट एक्ट है टू थाउजेंड फाइव का, वहाँ पे बताया गया है। Plus the essential commodities act है और उसका एक शेड्यूल वन है जहाँ पर बताया गया एसेंशियल कमोडिटीज़ में क्या क्या चीज़ें आ जाती हैं, जैसे आपकी दवाइयाँ, आपके खाने पीने की जो ग्रॉसरीज़ हैं, आइटम्स हैं, आर्टिकल्स हैं, वो ये सारी चीज़ें आ जाती हैं। तो इनका ट्रांसपोर्टेशन कैसे होगा, अगर कोई दवाई बेचने वाला, अगर कोई मेडिकल स्टोर में फार्मासिस्ट है, उसने अगर ज़बरदस्ती दवाइयों को ब्लैक मार्केट में बेचने के लिए स्टोर कर लिया, तो एसेंशियल कमोडिटीज़ एक्ट के हिसाब से कैसे उसको पनिशमेंट का प्रावधान, इन सारे कानून के बारे में हम बात करेंगे। फिलहाल इस वीडियो में हमने बात किया क्वारंटीन रूल से संबंधित कुछ जनरल नियम जो आप सभी को मालूम थे वो मैंने बताया, और इसके साथ में ही मैंने इंस्ट्रक्शंस बताए कि क्या इंस्ट्रक्शंस आपको फॉलो करने हैं। ड्यूरेशन कम से कम चौदह दिन तक आपको क्वारंटीन रहना है, अलग रहना है, एक अलग कमरे में आप रहें, अगर क्योंकि इस टाइम पे अस्पतालों की भी सिचुएशन काफ़ी अच्छी नहीं है, लोगों को दवाइयाँ नहीं मिल रही, ऑक्सीजन सिलेंडर नहीं मिल रहे हैं, जो मेडिसिन्स हैं, जो काफ़ी ज़रूरी ड्रग्स हैं वो लोगों को नहीं मिल पा रहे हैं। इस वजह से कोशिश आप करें कि आप किसी को इन्फेक्ट ना करें और किसी के संपर्क में आके आप इन्फेक्टेड ना हो जाएं। इस हिसाब से मिलता है अगले वीडियो में, बात करेंगे किसी अन्य टॉपिक पर जो कि होगा लॉकडाउन से संबंधित नियम कायदे कानून, जहां पर फ़ाइन लगता है उसके ऊपर हम लोग करेंगे बात। और साथ ही अगर आपने मास्क नहीं पहना तो कितना फ़ाइन, अलग अलग राज्यों के हिसाब से अलग अलग पनिशमेंट है, अलग अलग फ़ाइन इम्पोज किया गया है, तो हम इसके ऊपर ज़रा डिटेल में बात करेंगे। आपको ये जानकारी कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। साथ ही अगर बात करना चाहें डिस्क्रिप्शन में डिटेल्स है जहाँ से आप बात कर सकते हैं। नए हैं तो आपको सब्सक्राइब करना है ऑनलाइन लीगल एडवाइस। मिलते हैं अगले वीडियो में, रखें अपना ध्यान।